मारिया एंड मर्यम बिगिन वाकिंग और गोज फाइव मायल दू नॉर्थ एक पॉइंट से नॉर्थ की तरफ के देर फ्रेंड दिलावर बिगिन अड दी सेम पॉइंट से दिलावर चलता है और गोज ट्वैल मायल दू वेस्ट की तरफ और हमने कॉलम ए और कॉलम बी की कॉंटिटी को कंपेर करना है कॉलम ए में दिया गया शॉर्टेज डिस्टेंस फ्राम मार्या टू दिलावर और कॉलम बी में है 13 माइल इसके लिए हम इनकी मूव्मिन्ट को ड्रॉ करते हैं यह स्टार्टिंग पॉइंट है मार्या जो है वो दिलावर चलता है और 12 माइल चलकर वो इस पॉइंट पर पहुंच जाते हैं हमने मार्या और दिलावर का डिस्टेंस बताना है देखें कि यह 5 और यह 12 तो हम इसमें पाइथागोरे स्थिरम अपलाई करते हैं तो यह डिस्टेंस मार्या और दिलावर का डिस्टेंस एक्व इसका मतलब है इन दोनों के दर्मयान डिस्टेंस है 13 तो कॉलम A की कॉंटिटिटी है 13 और कॉलम B में भी 13 ही दिया गया है तो इसलिए कॉलम A और कॉलम B की कॉंटिटी इक्वल है इसलिए इस क्वेस्टिन का क्रेक्ट आंसर है आप्शन सी क्वेस्ट चाहिए